सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। बताइए मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड ये कहां पर है? तो आंसर होगा मुंबई में। अब बताइए garden reach ship builders limited कहां पर है? ये आपको मिलेगा कोलकाता में। अच्छा, बोकारो आयरन स्टील प्लांट कहां पर है? ये आपको मिलेगा झारखंड में। और भिलाई आयरन स्टील प्लांट आपको मिलेगा छत्तीसगढ़ में। और इन दोनों को, बोकारो स्टील प्लांट हो गया और भिलाई स्टील प्लांट हो गया, दोनों को रशिया की मदद से बनाया गया है। चलो एक प्रश्न है current affairs का आपके लिए, आपको बताना अभी किस देश ने स्टील का निर्माण किया था बिना कोयले का यूज किए, कौन सा देश है वो? फिर बताइए राउरकेला आयरन स्टील प्लांट ये आपको मिलेगा उड़ीसा में और इसे जर्मनी की सहायता से बनाया गया। स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ था? 1972 में। और विश्व में पहली बार सस्टेनेबल, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर पहला सम्मेलन था। इंपीरियल बैंक की स्थापना कितने बैंकों को मिलाकर के की गई थी? तीन बैंकों को। तो कौन कौन से बैंक थे वो? देखो बैंक ऑफ कोलकाता जिसकी स्थापना होती है 1806 में, बैंक ऑफ मुंबई जिसकी स्थापना होती है 1840 में और बैंक ऑफ मद्रास की 1843 में। तीनों को मिलाकर के इंपीरियल बैंक बना था 1921 में। और इसी इंपीरियल बैंक का नाम 1 जुलाई 1955 में एसबीआई हो गया था। और भारत की पहली बैंक जिसका राष्ट्रीयकरण हुआ तो आरबीआई है। कब हुआ था? 1 जनवरी 1949 को। सेबी की स्थापना कब होती है? और नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पे होती है? शिवरमन समिति। कब? 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी, 1982। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको मुंबई में। और हाँ गाइस देखिए, इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर अनअकैडमी पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी फ्री क्लासेस। तो अनअकैडमी की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी फ्री क्लासेस आपको मिलेंगी अनअकैडमी पर, जहां पर आप अपने फेवरेट टीचर के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और अनअकैडमी की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क अ डाउट फीचर के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और अनअकैडमी पर टोटल 12 भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं। आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं। और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए।
और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है CRECK EXAM 10 यूज करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप इन सबका बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। तो बताइए नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 11 मई को। और इसकी थीम थी science and technology for a sustainable future, सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। अच्छा, नेशनल साइंस डे कब होता है? 28 फरवरी को होता है। अब बताइए इंटरनेशनल नर्स डे ये 12 मई को होता है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल के जन्मदिन को, जिन्हें लेडी विद लैंप भी कहते हैं। और इसकी थीम क्या है? Nurse a voice to lead, a vision for future health care. एक इंटरनेशनल मिडवाइफ डे भी होता है जो 5 मई को होता है। और आप जानते हो डब्ल्यू एच ओ ने 2020 को नर्स और मिडवाइफ का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है। बताइए इंटरनेशनल फैमिली डे अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब होता है? 15 मई को होता है। और इसकी थीम थी फैमिलीज एंड न्यू टेक्नोलॉजी। इसके अलावा एक अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेक्षण दिवस international day of family remittance भी होता है 16 जून को। नेशनल डेंगू डे कब होता है? 16 मई को होता है। डेंगू मादा एडीज एजिप्टीज मच्छर के काटने से होता है। वैसे 16 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट भी मनाते हैं और सिक्किम का स्थापना दिवस भी होता है। वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे विश्व उच्च रक्तचाप दिवस कब होता है? 17 मई को होता है। और इसकी थीम क्या रही? Measure your blood pressure accurately, control it, live long. World telecommunication and information society day कब होता है? ये भी 17 मई को ही होता है। इसको हिंदी में बोलेंगे विश्व दूरसंचार व सामाजिक सूचना दिवस। फिर बताइए, अच्छा इसकी थीम भी है accelerating digital transformation in challenging times. और बताइए अब इंटरनेशनल म्यूजियम डे ये 18 मई को होता है। इसकी थीम थी the future of museums, recover and reimagine. विश्व मधुमक्खी दिवस कब होता है? 20 मई को होता है। इसकी थीम है be engaged, build back better for bees. World meteorology day कब होता है? विश्व माप विज्ञान दिवस, ये भी 20 मई को होता है। और नेशनल एंटी टेररिज्म डे, राष्ट्रीय आतंकवादी विरोधी दिवस, ये होता है 21 मई को। 21 मई को वैसे अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस भी मनाया जाता है। तो अब पुराने महीने के current affairs को हम लोग रिवाइज करेंगे। तो बताइए किसे अमेरिकी सेना के प्रथम महिला सचिव नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा क्रिस्टीन वर्मथ को। बताइए हाल ही में जारी इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021 में भारत के रैंक क्या है? 49 नंबर पे रहा भारत और इसमें टॉप पे स्वीडन रहा था। फिर बताइए ई संता जो कि एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, इसको लॉन्च किया गया था, बताना है ये किससे संबंधित है? एक्वाकल्चर प्रोडक्ट से। इसका उद्देश्य था जो एक्वा फार्मर्स होते हैं, जलीय खेती करने वाले जो किसान होते हैं उनको सशक्त बनाना, उनको और खरीदारों को एक प्लेटफॉर्म पर लेकर के आना बेसिकली। बताइए कौन सा देश अगले साल तक चंद्रमा पर राशिद मानव रहित रोवर भेजेगा? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। मैकडोनल्ड्स इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था? रश्मिका मंदाना को। ई पंचायत पुरस्कार 2021 किस राज्य ने जीता था? तो उत्तर प्रदेश ने। 2020 वाला हिमाचल प्रदेश ने जीता था। फ्लिपकार्ट ने भारत में सबसे बड़े गोदामों का निर्माण करने के लिए किसके साथ समझौता किया? अडानी ग्रुप के साथ। फ्लिपकार्ट जिसके सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति हैं, हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु में है। और बताइए किस राज्य सरकार ने जल अकादमी शुरू करने की घोषणा की थी? तो आंसर होगा उड़ीसा। विश्व आवाज दिवस कब मनाया गया? 16 अप्रैल को। थीम थी वन वर्ड मेनी वॉइसेस। कौन सा देश अपने क्षतिग्रस्त फुकुशिमा परमाणु संयंत्र से 10 लाख टन से ज्यादा का विषाक्त जल को समुद्र में छोड़ेगा? तो नाम से पता चल गया होगा फुकुशिमा, ये जापान की बात हो रही है। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए दुनिया के बेहतरीन मेडिकल इंस्टीट्यूट्स की लिस्ट में दिल्ली एम्स का स्थान कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा तेईसवें नंबर पे। इसमें पहले स्थान पे यूएसए का John Hopkinson University School of Medicine रहा। भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे बनाया जा रहा है? दूसरा बात कर रहे हैं, जो कि दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा होगा, जयपुर में। पहला आप जानते ही गुजरात में है, दुनिया का सबसे बड़ा, जिसका नाम अभी नरेंद्र मोदी के नाम पे कर दिया गया था। इसकी कैपेसिटी है एक लाख दस हजार लोगों के बैठने की। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में मिलेगा, जिसकी कैपेसिटी नब्बे हजार लोगों की है। और अब जयपुर में जो बन रहा है उसकी कैपेसिटी है पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव थाउजेंड लोगों की। ई कॉमर्स कंपनी ने शॉपसी एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। किस ई कॉमर्स कंपनी ने? तो फ्लिपकार्ट ने। तो इसमें आप बिना किसी निवेश के ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। बताइए सर्बिया में सिल्वर लेक ओपन शतरंज टूर्नामेंट टूर्नामेंट का खिताब जीता था निहाल सरीन ने। और अगर आपसे पूछा जाए दुनिया के सबसे युवा ग्रैंडमास्टर कौन बने थे? अभिमन्यु मिश्रा, भारतीय अमेरिकी हैं ये। भारतीय सेना ने चलता फिरता पुल शॉर्ट स्पैन ब्रिजिंग सिस्टम को शामिल किया। अभी इसका निर्माण किसने किया? डीआरडीओ ने। बताइए किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने महिला उद्यमियों के लिए हौसला योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। और इसी तरह से आपको याद होगा उत्तराखंड की पुलिस ने मिशन हौसला को शुरू किया था। यहाँ पे हौसला योजना का मतलब क्या हो गया? इसका उद्देश्य है महिलाओं की आर्थिक स्थिति को मजबूत करना, इसका मेन उद्देश्य है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा है। फिर बताइए किसानों को खेती और मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराने के लिए किस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया? आत्मनिर्भर कृषि एप्लीकेशन। ब्रिटेन के नए स्वास्थ्य मंत्री बने थे साजिद जावेद, उनका नाम है, पाकिस्तान मूल के हैं ये। और हाल ही में चर्चा में रहे सुमित मलिक का संबंध किस खेल से है? रेसलर हैं ये। डॉक्टरों को श्रद्धांजलि देने के लिए किस बैंक ने अभी सलाम दिल से पहल शुरू की थी? एचडीएफसी ने। तो अब कल के current affairs को भी हम लोग रिवाइज करेंगे।
तो चलिए अब कल की current affairs को भी रिवाइज करते हैं। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे कब मनाया गया? साल में दो बार मनाते हैं, मई और अक्टूबर के महीने को, मई और अक्टूबर के दूसरे शनिवार को। तो 2021 में एक तो 8 मई को मनाया था और एक 9 अक्टूबर को। थीम क्या रही? Sing fly soar like a bird. किस केंद्रीय बल ने लद्दाख में एक पहाड़ को नोरबू वांगडू पीक नाम दिया? आईटीबीपी ने, इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। इसकी स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1962 में। डायरेक्टर जनरल अभी नए बने, संजय अरोड़ा नाम है, और बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने थे पंकज कुमार सिंह। यूनेस्को के अनुसार भारत के किस राज्य में 2631 स्कूलों में केवल एक शिक्षक है? तो आंसर होगा तमिलनाडु। एक्चुअली में यूनेस्को जिसका हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में, इसके जो अध्यक्ष हैं ऑद्रे उजाले, उन्होंने एक रिपोर्ट जारी की थी, no teacher no class state of education report for India 2021, उसमें ऐसा बताया गया। किस राज्य में राष्ट्रव्यापी नदी पशुपालन कार्यक्रम शुरू किया गया? उत्तर प्रदेश में। तो जो पशुपालन मंत्री हैं कौन? पुरुषोत्तम रूपाला, उन्होंने इसको शुरू किया उत्तर प्रदेश के गढ़ मुक्तेश्वर के ब्रजघाट में। के सुब्रमण्यम, इन्होंने तीन साल पूरे होने के बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया। क्या थे ये? मुख्य आर्थिक सलाहकार थे, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर थे। एक क्रिप्टो प्लेटफॉर्म है ये कॉइन स्विच कुबेर, इसके ब्रांड एम्बेसडर बन गए कौन? रणवीर सिंह। अभी एक क्रिप्टो एक्सचेंज है कॉइन डीसीएक्स, उसके भी ब्रांड एम्बेसडर बने थे कौन? अमिताभ बच्चन। केंद्रीय बंदरगाह मंत्री ने शिपिंग द्वारा बंदरगाह संचालन की डिजिटल निगरानी के लिए अभी कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया? तो कौन है हमारे बंदरगाह मंत्री? सर्बानंदा सोनोवाल, इन्होंने लॉन्च किया माई पोर्ट एप्लीकेशन। दुनिया भर में अकेले उड़ान भरने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति बन गए कौन? ट्रेविस लडलो, यूके से हैं ये। इनकी उम्र है 18 वर्ष 150 दिन जब इन्होंने ये कारने ये कारनामा किया। विश्व डाक दिवस वर्ल्ड पोस्ट डे 9 अक्टूबर को मनाया। थीम थी इनोवेट टू रिकवर। एक नेशनल पोस्टल वर्कर्स डे भी होता है, राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस, वो 1 जुलाई को मनाया। तो गाइज ये था आज का हमारा रिवीजन वाला वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके शेयर ज़रूर करना। और आपको पता है भी भारत में जितनी भी चीज़ें पहली बार हुई है उसका क्विज बना करके आपकी crack EXAM एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया गया। उसके अलावा जो भी इम्पोर्टेंट पार्क्स थे, काफ़ी सारे पार्क्स पढ़े हैं 2021 में हमने। भारत का पहला sand dune park, lichen park, इस तरह से जो भी पार्क वाले क्वेश्चन बनते हैं उसका भी क्विज बना करके आपकी crack EXAM एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया गया। और अब जी आई टेक्स को हम कवर कर रहे हैं, उसके एक या दो पार्ट अपलोड हो चुके हैं। इसी तरह से एक दो एक दो पार्ट आपके अपलोड होते रहेंगे टॉपिक वाइज पे, तो आप डेली चेक करते रहिए और उन क्विज को लगाते रहिए, बार बार क्विज को लगाइए ताकि आपके कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन राइट होते रहें। और सबसे बड़ी बात ये होती है क्विज लगाने का कि आपका रिवीजन होता रहे। रिवीजन इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये बात हमेशा ध्यान रखना। Thank you guys.